नमस्कार दोस्तों अपने भारदेश की महत्रभादा से जुड़े हुए हमाई चैनल हिंदी शाहित शर्ता में आप सबका श्वागत है फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे हिंदी की अधिपत्ति श्ठित प्राख्यात लेखी का कृष्णा शोपती जी का सं चैनल शिप्त जीवन परिचे तो कृष्णा शोपती जी का जन्म 18 फरवरी 1925 श्षी गुजरात में हुआ था फृंस कि अधिकर शोपती जीका जन्म हुआ था वर्तमान में वह पाकिस्ता सिस्था में है कृष्णा सोक्ती जी की 25 जन्वरी 2019 दिल्ली में हुई थी कृष्णा सोक्ती जी की जब म्रत्य हुई तब यह 93 वर्स की थी इनके उपन्यास हैं मित्रो मरजानी सूरज मुखी अंधेरे के जिंदगी नामा दिलोदानिश समय सरगम सोक्ती जी को जिंदगी नामा पर साहित अकदेमी पुरुसकार प्राप्थ हुआ था 1938 वी में और समय सरगम पर इन्हें 2007 में व्यास सम्मान प्राप्थ हुआ था इनका एक मातर कहानी संग्रा है बादलों के घेरे यह 1968 वी में प्रकाशित हुआ था इनकी लंबी कहानिया है या उपन्याजिका भी कह सकते हैं इन्हें डाल से बिछुड़ी 1958 वी में प्रकाशित हुई यारों के यार 1968 वी में तीन पहाड़ 1968 वी में ऐ लड़की 1991 वी में और जैनी महरवान सिंग 2007 वी में आया इनकी विचार संबाद या संस्मरड है हम हश्मत तो यह हम हश्मत इनका तीन भागों में प्रकाशित हुआ और यह संस्मरड विधा का मील का पत्थर शावित हुआ फ्रेंस निक्स्ट है नका सोपती एक शोबत फिर है सब्दों के आलोक में निक्स्ट है मुक्तिबोद एक फिक्तित तो सही की तलाश में यह 2017 में प्रकाशित हुआ फिर है मारफत दिल्ली यह 2018 में प्रकाशित हुआ फिर है लेखक का जनतंत्र यह भी 2018 में ही प्रकाशित हुआ अब हम लोग देख लेते हैं कृष्णा सोक्ती जी के उपन्यासों को याद करने की बहुत ही सिम्पल सी ट्रिक जिसकी सहता से आप लोग इनके उपन्यासों को प्रकाशन वर्स के अनुसार करम से लगा सकते हैं तो ट्रिक है कृष्णा के मित्र सूरज, जिन्दगी, दिल, समय और हम एक बार फिर रिपीट करेंगे कृष्णा के मित्र सूरज, जिन्दगी, दिल, समय और हम फ्रेंसिस्टिक को आप दो तीन बार पढ़ेंगे तो यह आप लोगों को बहुत आसानी से याद हो जाएगी अब हम इसको explain कर देते हैं तो कृष्णा से हो जाएगा कृष्णा सोब्दी फिर है मित्र तो मित्र से हो जाएगा मित्रो मरजानी जो 1967 में प्रकाशित हुआ फिर आता है सूरज तो सूरज से हो जाएगा सूरज मुखी अनहेरे के फिर है जिन्दगी तो जिन्दगी से हो जाएगा जिन्दगी नामा फिर है दिल तो दिल से हो जाएगा दिलो दानिश फिर है समय तो समय से हो जाएगा समय शरगम जोकि 2000 इस वी में प्रकाशित हुआ था और 2007 इस वी में इस पर व्याश्चामान प्राप्थ हुआ था और इसमें लास्ट में हम लगाया है तो यह इनकी हम हश्मत जो की बहुत ही प्रशिद्य रचना है काफी चर्चा में रहती है ये और कई बार एक्जाम में पूछी जा चुकी है इसलिए से मैंने पनी ट्रिक में जो लिया है फ्रेंस आप याद रखेंगे इसे की ये संस्मरण है इनका उपन्यास नहीं है तो यह थी कृष्णा सोक्ती जी के उपन्यासों को बहुत ही आसानी से याद करने की ट्रिक दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं साथ ही कमेंट करिए अपने समस्याइं और अपने व्योज़ अगर आप लोगों ने अभी तक हमाई वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक कर दीजिए अपनी मात्रभाशा हिंदी के शपोर्ट के लिए ज़्यादत से ज़्यादा इसे शियर करें और सबस्क्राइब करें हमारे चैनल हिंदी सहीत शर्टा को मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों